अगर आपने इस video के ऊपर टैप कर ही लिया है तो इस video को लास्ट तक देख लेना। ये iPhone आपको परचेज़ नहीं करना है, इसकी आपको मैं फाइव मेजर रीजंस बताऊंगा। सो, ये iPhone कौन सा है वो जानेंगे सबसे पहले इस video में। सो गाइस, इस iPhone को बाय करने के और ना बाय करने के रीजंस बहुत ज़्यादा हैं, ना बाय करने के और बाय करने के रीजंस बहुत कम हैं। सो शुरुआत करते हैं सबसे पहले प्राइसिंग से। उससे पहले मैं आपको इसकी मॉडल नंबर की डिटेल्स रिवील करता हूँ। ये है iPhone 13 Pro वाला मॉडल, ओके, सिर्फ iPhone Pro वाला मॉडल 13 Pro series, मैक्स नहीं, ओनली 13 Pro। सो इस iPhone को ना बाय करने के रीज़न सबसे पहले बताता हूँ। दोस्तों, ये iPhone में आपको ग्रीन स्क्रीन का इशू iOS 17 update के बाद में सबसे ज़्यादा देखने को मिलेगा। ऐसा कोई iPhone नहीं है जिसमें हमें ग्रीन स्क्रीन इशू का देखने को मिला है, सिर्फ iPhone 13 सीरीज़ में, और वो भी प्रो वाली सीरीज़ में। नॉन प्रो मॉडल में हमें ऐसा कोई इशू देखने को नहीं मिला। इस iPhone को ना बाय करने का पहला रीज़न सबसे तगड़े वाला ये है कि अगर आप मान लो सेकंड हैंड या नया फ़ोन बाय करते हो और iOS 17 का अपडेट इंस्टॉल करने के बाद में आपका फ़ोन आपसे 30 से पैंतीस हज़ार खर्चा करवा देगा एक्स्ट्रा। ये काइंड ऑफ फॉर्चुनेटली मेरे केस में स्क्रीन ख़राब नहीं हुई है और काफ़ी सारे यूज़र्स के केस में स्क्रीन ख़राब नहीं हुई है, लेकिन बहुत सारी रील्स, बहुत सारे शॉर्ट्स, बहुत सारी वीडियोस आपको ये क्लेम करवाएंगी कि जस्ट फ़ोन को अपडेट किया था और फ़ोन में ग्रीन स्क्रीन इशू आ गया और apple वाले कोई क्लेम नहीं दे रहे और आपको 30 से पैंतीस हज़ार का खर्चा देना पड़ेगा। नो डाउट फ़ोन तो देखने में या होल्ड करने में बहुत सुंदर है, भारी भी है, उसी के साथ साथ फ़ोन में जान भी बहुत है। छः जी बी की रैम और ए फिफ्टीन प्रोसेसर है जो कि 90 F P S B G M I में प्रोवाइड करता है, लेकिन क्या फ़ायदा अगर आपके इतने ज़्यादा पैसे चार्ज करवा देगा। इस फ़ोन की किस्मत है कि ये फ़ोन में ग्रीन स्क्रीन इशू नहीं आया है। उसी के साथ साथ ये फ़ोन में 120 हर्ट्ज़ की स्क्रीन देखने को मिलती है जो कि डायरेक्ट इम्पैक्ट डालती है आपके iPhone की बैटरी हेल्थ के ऊपर। दोस्तों, इस फ़ोन की जो बैटरी हेल्थ है सिर्फ इस और सिर्फ इसकी स्क्रीन के कारण ख़राब हुई है। मैंने दो फ़ोन लिए थे इकट्ठे, दोनों की बैटरी हेल्थ 100% थी और एक है iPhone 13 और एक है iPhone 13 Pro मॉडल। दोनों की फ़ोन की यूजेज जो है बड़ी मिनिमलिस्टिक है, ढंग से यूज़ करना, जैसे कि नॉर्मल बंदा यूज़ करता है ना। मैंने ऑलमोस्ट कभी भी कुछ ज़्यादा गेमिंग नहीं की है, अगर गेम खेली होगी तो साल में 4 से 5 बार इसमें गेम खेली होगी। सो, इतनी बैटरी हेल्थ इसकी बहुत जल्दी ड्रेन हो गई और ये 83% बैटरी हेल्थ थी ऑलमोस्ट वन वीक पहले। सो, दो वीक के अंदर अंदर 81% बैटरी हेल्थ हो गई है और ये तब जाकर स्टक हुई जब मैंने इसका 120 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट बंद किया है। यहाँ पर आप चेकआउट कर सकते हो डिस्प्ले एंड साइज़ में नहीं, एक्सेसिबिलिटी में मुझे यहाँ पर मोशन में आई बिलीव यहाँ कहीं पर मेरे को ऑप्शन देखने को मिला था कि 120 हर्ट्ज़ पर मैं इसकी 60 एफ पी एस पर इसकी स्क्रीन को फोर्स स्टॉप कर दूँ, तो मैंने किया तो इसकी बैटरी हेल्थ 81% पर अभी स्टक हुई है। I don't know ये कब ड्रॉप हो जाएगी, literally don't know. Battery health का इसमें बहुत तगड़ा पंगा है क्योंकि फ़ोन जो है बहुत तगड़ा है, फ़ोन काफ़ी ज़्यादा एफिशिएंसी माँगता है, मतलब पावर कंज्यूमिंग फ़ोन है ये। अगर आप 120 हर्ट्ज़ का पैनल यूज़ कर रहे हो तो आपको उसको पावर भी इतनी ज़्यादा देनी पड़ेगी। सो 13 के मुकाबले 13 प्रो का बैटरी बैकअप कम है। उसी के साथ साथ दोस्तों ये फ़ोन की जो हीटिंग है वो आपको ज़्यादा देखने को मिलेगी as compare to normal 13 phone, क्योंकि यहाँ पर ये जो है ना बॉडी स्टील वाली है। दूसरी iPhone 13 ये ना जो एल्यूमिनियम है, जो नॉन प्रो मॉडल है, ठीक है। सो यहाँ पर स्क्रैचेस भी आपको देखने को मिलेंगे ज़्यादा। अगर मैं क्लीन कर दूँ ना आपके सामने तो अभी आपको बहुत ज़्यादा स्क्रैचेस देखने को मिलेंगे। यहाँ पर आप कुछ चेकआउट कर सकते हो। चलो ये तो नॉर्मल यूजेज में स्क्रैचेस वगैरह तो आना ही है। ये जो चार्जिंग केबल से स्क्रैचेस आए हैं इसके जैक के ऊपर आप चेकआउट कर सकते हो। और फ़ोन के कैमरा में कोई प्रॉब्लम नहीं है, जस्ट इसके ऐसे रीजंस मैं आपको बता रहा हूँ कि आपको ये फ़ोन बाय क्यों नहीं करना था। सो, दो मैंने सबसे तगड़े वाले रीजंस बताए हैं कि एक तो है इसकी बैटरी, सेकंड नंबर पर ये फ़ोन जो है बैटरी बहुत पानी की तरह लूज़ करता है, ये मैंने आपको रीज़न बता दिया। और दूसरा है इसकी ग्रीन स्क्रीन इशू, बहुत तगड़े वाले इशू। अब जो लास्ट थ्री रीजंस हैं वो आपको इतने ज़्यादा मेजर नहीं लगेंगे, लेकिन I believe ये जो मैंने आपको फर्स्ट दो रीजंस बताए हैं इनसे ही आपको क्लियर हो जाएगा कि 13 प्रो फ़ोन क्यों नहीं बाय करना है। अगर आपको 13 प्रो मैक्स मिलता है तो उसकी तरफ आप जा सकते हो, लेकिन वो भी स्क्रीन का इशू हो सकता है आ जाए, क्योंकि उसमें सिर्फ एक ही पॉसिबिलिटी है कि स्क्रीन इशू ख़राब हो जाए या फिर ना हो। सो सेकंड नंबर पर उसकी बैटरी सही है, क्योंकि उसकी बैट साइज़ बड़ा होने के कारण बैटरी का साइज़ ज़्यादा है, जिसके कारण आपको बैकअप जो है ज़्यादा देखने को मिलता है। नेक्स्ट पॉइंट जो आपको 13 प्रो ना बाय करने को मजबूर करेगा वो ये है दोस्तों, अगर आप इस फ़ोन को नया बाय करने जाओगे तो आपको apple की तरफ से तो ये नहीं मिलेगा, क्योंकि ये डिसकंटिन्यू कर दिया गया है। 13 अवेलेबल है लेकिन 13 प्रो सीरीज़ अवेलेबल नहीं है, देख सकते हो। चौथा रीज़न, आपको इसकी एमआरपी जो है वो काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलेगी। जब ये फ़ोन लॉन्च हुआ था तब मैंने इसको बाय किया था एक लाख अठारह हज़ार के आसपास। और अगर आप गाइज इसको सेकंड हैंड परचेज करने की सोच रहे हो तो आप इसके प्राइस पॉइंट पर नया फ़ोन iPhone 13 या iPhone 14 बाय कर सकते हो। फ्लिपकार्ट और अमेज़ॉन सेल्स में iPhone 14 पचास हज़ार का सेल हुआ है और आप भी ऐसी बढ़िया बढ़िया सेल्स में अपना फ़ोन बुक कर सकते हो। अगर आप सेकंड हैंड iPhone 13 बाय करने जाओगे तो एटलीस्ट आपको sixty to sixty five thousand पे करना पड़ेगा, जो कि आपका iPhone 15 थोड़ा डिस्काउंट में बड़े आराम से आपको मिल जाएगा। सत्तर से पचहत्तर हज़ार का आपको iPhone 15 मिल जाएगा और वो भी बढ़िया स्टोरेज स्पेक्स वाला, जिसमें टाइप सी भी देखने को मिल जाएगा। सो ये है मेजर रीजंस कि आपको iPhone 13 प्रो को क्यों स्किप करना है, आपको इसको बाय क्यों नहीं करना है। I hope guys आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। Thanks for watching, thank you so much.